नमस्कार दोस्तों दोस्तों यदि आपके पास भी HDFC bank का क्रेडिट कार्ड है और आप चाहते हैं कि आपका जो क्रेडिट कार्ड का बिल है वो ईएमआई के अंदर पे करें आप, मान लीजिए कई बार खरीदारी क्या होता है कुछ अधिक पैसों की हो जाती है तो आप चाहते हो कि एक साथ ना भरकर पूरा बिल आप मतलब ईएमआई पर उसे भर दें। तो दोस्तों कैसे आप ईएमआई क्रिएट कर सकते हैं, कैसे आप ईएमआई बना सकते हैं खुद से अपने मोबाइल के माध्यम से घर बैठे, आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। यदि आपको भी जानना है तो हमारे वीडियो के साथ शुरू से लेकर अंत तक बने रहेगा। ये दोस्तों मैं हूं प्रकाश चौबे और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Choubey Ji Technical. दोस्तों चलिए आज की जो कमाल की वीडियो है शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों देखिए, आपके पास HDFC bank का क्रेडिट कार्ड होगा तो आपको HDFC bank का मोबाइल बैंकिंग ऐप आपके पास होगा ही, नहीं है तो आप इसे रख लीजिए और इस ऐप को ओपन करिए। अब जैसे ही दोस्तों आप अपने HDFC bank के मोबाइल बैंकिंग ऐप में आते हैं तो आपको अपना यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक कर, थ्री लाइन जो ऊपर दिख रही है यहाँ पे, इसके ऊपर क्लिक करना है। और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर पे का ऑप्शन आता है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। एंड फिर यहाँ पे देखिए कार्ड का ऑप्शन आता है, इसके ऊपर क्लिक करना है। और जैसे आप कार्ड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपका जो क्रेडिट कार्ड है सबसे ऊपर आपको नजर आने शुरू हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए मेरा क्रेडिट कार्ड है, इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। एंड जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं, अब मैं चाहता हूँ कि मेरे क्रेडिट कार्ड का जो एक बिल है वो बिल ईएमआई के अंदर कन्वर्ट हो जाए। तो कन्वर्ट करने के लिए करना क्या होगा, थोड़ा वेट कीजिए, लोडिंग ले रहा है। यहाँ पर देखिए दोस्तों मैं यहाँ पे आ चुका हूँ। अब मान लीजिए मेरे को क्रेडिट कार्ड का जो बिल है ना जो आया हुआ है जितनी भी हो, तो यहाँ पर देखिए इतना हुआ है, तो मैं चाहता हूँ कि ईएमआई के अंदर कन्वर्ट करना। तो ईएमआई में कन्वर्ट करने के लिए दोस्तों क्या होता है ना कि जैसे ही ऐसा कुछ एलिजिबल होगा कि आप एलिजिबल है ईएमआई में कन्वर्ट करने के लिए, तो क्या होगा ना, आप यहाँ पर थोड़ा बैक आएंगे। यहाँ पर बैक आने के बाद में आप यहाँ पर देखेंगे वापस एक बार यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे इसके ऊपर। एंड जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर देखिए मैसेज का नोटिफिकेशन का ऑप्शन आता है, इसके ऊपर क्लिक कीजिए। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन मिल जाएगा क्रेडिट कार्ड बिल रिलीफ। अब ये क्या है, आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा यदि आप एलिजिबल होंगे तो, और ये सबको मिलता है, हर महीने मिल जाएगा। अभी कोई खरीदारी करोगे तो मिलता रहता है। तो आप इसके ऊपर क्लिक कीजिए और जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं कह रहा है कि आप यहाँ पर देखिए आप अपने क्रेडिट कार्ड के क्रेडिट मतलब सिस्टम को ईएमआई के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं और प्रोसेसिंग फीस इतनी लगती है। और चलिए हम इसके ऊपर क्लिक करना चाहेंगे और जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए हम जाते हैं रिडायरेक्ट हो जाएंगे और यहाँ पर हम पहुँच जाते हैं। अभी आपको दिखाऊंगा कहाँ पे। अब यहाँ पर देखिए, अब जैसे आप यहाँ पर आएंगे मैं इसका लिंक दे दूंगा, हालांकि जरूर नहीं है आपको वहाँ पे दिखाए, आप यहाँ पर भी डायरेक्ट आ जाते हैं, मैं इसका लिंक दे दूंगा। यहाँ पर जब आएंगे ना दोस्तों आप, तो यहाँ पर देखिए आपको चार स्टेप में काम करने होंगे। एक तो अपनी आइडेंटिटी भरनी होगी, मोबाइल नंबर अपना भरिए जो मोबाइल बैंक के साथ रजिस्टर है, अपना क्रेडिट कार्ड का अंतिम चार डिजिट भरना होगा। उसके बाद आपको ट्रांजैक्शन सेलेक्ट करना होगा, अपना कितने महीने का ईएमआई बनाना चाहते हैं वो सिलेक्ट करना होगा और सक्सेस पे क्लिक करके काम हो जाएगा। चलिए मैं मोबाइल नंबर दर्ज करके आगे बढ़ता हूँ।
यहाँ पर दोस्तों मैं मोबाइल नंबर दर्ज करके और क्रेडिट कार्ड का अंतिम चार डिजिट दर्ज करके यहाँ पे आगे बढ़ा हूँ तो ओटीपी आई है और ओटीपी यहाँ पे जो आई है उस ओटीपी को मैं यहाँ पे दर्ज करना चाहूँगा और ओटीपी जो है zero two four six and five three and submit OTP पे क्लिक कर दूंगा। जैसे सबमिट ओटीपी पे क्लिक करूंगा तो अब आपके क्रेडिट कार्ड के अंदर कोई भी ऐसी बिल जो ईएमआई में कन्वर्ट होने लायक एलिजिबल होगी उसको यहाँ पे शो कर दिया जाएगा। अब जैसे देखो, एक मैंने खरीदारी की है जो इतने रुपए की है, छः हज़ार पाँच सौ जो मैंने पे किया है। अब मैं चाहता हूँ जैसे कि यदि यदि आप कोई बिल ढाई हज़ार या फिर ढाई हज़ार से ऊपर का कोई पे करते हो तो उसे आप ईएमआई में कन्वर्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर क्या करना होगा, एक बिल है जो साढ़े छः हज़ार की है तो इसे यहाँ पर शो कर रहा है। यदि और भी होती बिल तो उसे भी आप डायरेक्ट यहाँ पे सिलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे एक ही है तो यहाँ पर हम सिलेक्ट करेंगे इसको और इसको सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर देखिए हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं, ये सिलेक्ट हो गया और सिलेक्ट होने के बाद में कंटिन्यू पे क्लिक करना है। आप मैक्सिमम दस बिल को ईएमआई में कन्वर्ट कर सकते हैं, अब लिखा हुआ भी है, ठीक है। चलिए हम कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं और great news, you can enjoy the flexibility to converting up to ten transaction into EMI. कह रहा है कि आप, आपको आपकी सुविधा के लिए दस ट्रांजैक्शन ऐसे हैं जिनको आप ईएमआई में कन्वर्ट कर सकते हैं, आपको सुविधा दी जा रही है। तो आप ओके पे क्लिक कर दो एंड कंटिन्यू पे क्लिक करो। अब यहाँ पर देखो कह रहा है कि आप और भी कोई ट्रांजैक्शन है जो अधिक पैसों का हो तो उसे आप ईएमआई में कन्वर्ट करना चाहो तो एड पे क्लिक कर सकते हो। चलो हम यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं, मैं कोई है नहीं, एक ही है, तो यहाँ पर आ गए। अब देखो अब ईएमआई का प्लान यहाँ पे आ चुका है। अब ईएमआई का जब प्लान आया हुआ है ना तो यहाँ देखो छः महीने, बारह, आठ, चौबीस और छत्तीस मंथ तक को आप इस पैसे को आराम से भर सकते हो। जो भी आपका पैसा होगा, जैसे मेरा साढ़े छः हज़ार है तो ईएमआई मैं करना चाहूँ छः महीने के लिए तो प्रोसेसिंग फीस सबकी एक जैसी है। ये प्रोसेसिंग फीस शुरू में लगती है और ईएमआई मंथली की ग्यारह सौ बावन, छः सौ छः और है तीन सौ चौंतीस, उसके बाद दो सौ चौवालीस। आपको जो भी उचित लगे उसे आप यहाँ पर सिलेक्ट करना चाहेंगे और या फिर जो भी सिलेक्ट करेंगे सिलेक्ट करके और फिर यहाँ पे देखिए इंटरेस्ट रेट भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, लिखा हुआ क्या है, रेट ऑफ इंटरेस्ट 1.78% इंटरेस्ट लगेगा और यहाँ पे इक्कीस, इक्कीस पॉइंट थ्री सिक्स परसेंट एनुअल लगेगा, वार्षिक सिस्टम है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपको इतने की आने वाली है। अब चलिए यहाँ पे सिलेक्ट एनुअल हो गया। जैसे आप इसके ऊपर जाएंगे आगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे कंटिन्यू, I agree पे क्लिक करके आपकी जो ईएमआई है वो बन जाएगी और प्रत्येक महीने अगले महीने से आप इसको मतलब भरने शुरू कर देंगे। तो दोस्तों यही तरीका है जिसके माध्यम से आप अपने hdfc bank के क्रेडिट कार्ड की किसी भी अमाउंट को ईएमआई में कन्वर्ट कर सकते हैं। हालांकि मुझे करना नहीं है, आपको मैं बता रहा हूँ कैसे होता है, ठीक है, क्योंकि अब आगे करूंगा तो ऑटोमेटिक सक्सेस हो जाएगा, तो मुझे करना है नहीं। तो कहने का अर्थ है कि इस प्रकार से होता है। अब आपको दोस्तों ये जानकारी और वीडियो कैसी लगी, आपको जानकारी और वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि उनको इस बात की नॉलेज हो सके। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी और शानदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा।